होली की, आप सभी दर्सकों को ठेर सारी सुबकाम नाए हुली का दहन के समय, बहुत सारे प्रियोग किया जाते हैं आज हम आपको सिंपल तरीके से बाते बताएंगे, आप अपनी मननत के अनुशार ये प्रियोग चरूर करें खुली का देहन के दिन एक गलती आपके जीवन को बरबाद कर सकता है इसलिए कुछ खास बातों का ध्यान रखना अति आवस्थिक है पिनासवे गवाए आईए हमाते हैं मुद्दिबे देखे भगवान बिश्णू ने जब नर्सिंग का अफ़तार लेकर भक्त पहलात की रखचा की थी तब से खुली का तोहार मनाने की प्रमपरा सदियों से चली आ रही है और खुली का पर्व दो दिन मनाया जाता है पहले दिन खुली का देहन होता है और दूसरे दिन रंग वाली खुली खिली जाती है वैसे तो अगर हम भारती नौसमबसर की बात करें तो जिस दिन फालगुन पुर्निवा है हुली का देहन इस दिन इस साल का अंत होता है और जिस दिन रंग वाली हुली मनाई जाती है उस दिन से नए वर्स का आरंबो होता है यानि खुसियों मना कर हम दिन की यानि साल की सुवात करते हैं तो इस बार हुली का देहन 28 मार्च को है और हुली 29 मार्च को रंगो वाली हुली होली का देहन के दिन कुछ खास प्रियोग, कुछ खास बातों का ध्यान रखना अतियावस्थिक है नहीं तो जीवन में परिषानी आ जाएगी तो वो कौन सी बाते हैं जिसका ध्यान रखना चाहिए सबसे पहली बात होली का देहन के दिन किसी को भी पैसे उधार देने की गलती ना करे क्योंकि इस दिन रुपे पैसे का लेंद देन करने से घर में पूरे साल धन की कमी आपको महसूस होगी घर की सुक समरिद्धी चली जाएगी तो हुलिका देहन की रात या दिन में पैसे किसी को उधार देने लेने से बचिए जहां तक संबब हो क्योंकि धन बहुत जरूरी चीज़ है लोग तोटके करते हैं आपसे धन लेकर लोग तोटके करते हैं बले ही दो दिन बाद वापस कर दे लेकिन आपके लक्षमी को आप वो प्राप्त करना चाहते हैं आपके भागे को प्राप्त करना चाहते हैं तो समझे इसारा और किसी को भी ना दे यदि किसी महिला का सिर्फ एक ही पुत्र है तो उसे खुलिका देहन की अगनी नहीं चलानी चाहिए प्रजलित नहीं करनी चाहिए लेकिन अगर किसी महिला को एक पुत्र भी है पुत्री भी है यानि दो संतान है तब होली का देहन के अगनी वो प्रजलित कर सकती है इस बात का दिहान रखेगा वैसे तो हर कोई नहीं करता है अगनी प्रजलित लेकिन छोटी-छोटी जानकारि बहुत काम की होती है, इसके आपको बेनिफिट ही मिलेंगे, होली का देहन के दिन तमाम तरह के लोग टोने टोटके करते हैं, तांतरी क्रियाएं करते हैं, टोटकों के लिए प्रसिद्ध है होली का देहन की रात, तो इस दिन सफेद चीज मत खाईए, सक्त मना ही, यानि किसी का भी दिया हुआ बतासा है मिसरी है सफेद मिठाई है दूद है भूल कर भी से बन ना करें क्योंकि सफेद चीजों से नकात मक्सक्तियां जल्दी आकर सित होती है इसलिए खीर दूद दही बतासे कोई भी दे मत खाईए कोसिस कीजिए अपने भी घर में ना काने की हुली का देहन के दिन इन चीजों का ध्यान रखेगा तो बढ़िया रहेगा देखे हुली का देहन में क्या होता है ना बहुत सारे लोग आम के टहनी बट बिच्च के टहनी पीपल के टहनी बेगर जला देते हैं गोवर के कंडे उबले जलाये जाते हैं जोतिस की माने तो हुली का देहन के दिन महलाओं को सिर्ध ढखकर ही हमेशा रहना चाहिए कभी भी खुले बाल ना रखे अब वे चाहे तो अपने पुत्र के दिरगायू के लिए इस दिर उपवास भी रख सकती है क्योंकि ऐसा करने से भगवान स्री कृष्ण की बिसेज क्रिपा मिलती है और उनका पुत्र चिरंजी भी होता है खुमान सम्मान कमाता है खुली का देहन के दिन अपनी मा का आप मान ना करें इससे आपको जीवन में दरिता का सामना करना पर सकता है इस दिन अपनी माता को आप गिप्ट बेगेरत दे उनके चरनस परस करें भगवान स्री कृष्ण की किपा से आपके धन के स्थिती सुधरती चली जाएगी उन्नती दिन बदिन होती चली जाएगी जो तिस कहता है इहोली का देहन के दिन बेक्ती को अपने परिवार सहित होली की अगनी में कुछ नकुछ अपने मननत की अनुसा डालना चाहिए लेकिन इसके साथ ही गेहूं गुड से बनी रोटी खानी चाहिए गेहूं और गुड ऐसा कह सकते हैं इसको मालपुआ भी हम कह सकते हैं तो मालपुआ खाने का बिधान है इस दिन चने का सेवन करने से सनी देव की किरपा भी मिलती है तो आप चने का बहुत रखी चीजे बनती है नई कुस तो सबजी बनाए उसमें दो चार दाने चने ही डाल दे सनी देव की किरपा बरसती है तो ये छोटा सा परियोग जरूर कीजेगा होलिका देहन का सुम मुहुर्थ इस वार चुकी 28 मार्च को साम 6 बच कर 36 मिनट से रात 8 बजे तक सुभी योग है और 8 बच कर 3 मिनट से रात 9 बजे तक अमरीत काल रहेगा सास्त्रों की माने तो ये वक्त सबसे उत्तम है अब सबाल ये होता है कि होलिका की अगनी में क्या ना डाले देखिए पानी वाला नारियल जो साबूत होता है वो मट डालिये निक तो फट पड़ेगा चारो तरफ चिंगारी उड़ेगी भूल कर भी गलती ना करे जब भी डाले नारियल का गोला डाले उसको कट करके अंदर में कुछ चीजें अर्पित करने के बाद भरने के बाद डाले ये सबसे सुब रहता है इस बार बहुत ही दुरलम मुहृत बना हुआ है भद्रा की साया भी नहीं है तो सूल योग में पूजा करने से आपको मुर्ति उतल लकस्ट से मुक्ती पा सकेंगे आप यानि बीमारियों से रक्षा होती है तो घर पर आप अगर चाहते हैं तो घर पर भी कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है लेकिन संबब हो तो बिरान अस्थान पर जहां होती है वहीं पर करे कोड़ी अगर आप मिट्टी में गड़ा करके अपनी मननत कहके कोई अच्छी वाली मननत कहके मिट्टी में गड़ा में करके कोड़ी आप दबा दें फिर होलिका पर जलीत होने के बाद जब ठंडा हो जायराक उस कोड़ी को निकाल कर अपने घर की थोड़ी सी मिट्टी के साथ किसी पहतेवे जल में प्रवाइद कर दे तो जीवन के कस्ट मिट जाते हैं अच्छे स्वास्त के लिए आप चंदन की लकडी होलिका के अगनी में डाले और अपना करियर अपने रोजगार के लिए सरसूं के डानी डाले होलिका के अगनी में घर परिवार में सुकसानती हो इसके लिए आटा या फिर जौकी बालिया डाले होलिका की अगनी में मिर्टि उत्यु लिकस्ट से मुक्ती पाने के लिए काला तिल डालें अगनी में एक बात का हमेशा ध्यान डखेगा बहुत साई लोग क्या करते हैं कुछ भी उल्टे सिधे चीज डाल देते हैं जैसे लाल मिर्च डाल देते हैं हुलिका देहन की अगनी में या फिर नमक डाल देते हैं तो ये सभी उल्टे पल्टे चीज ना डालें मा जो हुलिका है वो नाराज हो जाएंगी जब भी डालें पवितर बस्तू डालें आप पुरी रजा बलाओं से मुक्ती पाने के लिए सरसों के दाने डाल सकते हैं तो चलिए हम जान लेते हैं इस खुलिका देहन में क्या डाला चाहिए देखिए सबसे पहली बात तो इस खुलिका देहन के अस्थान पर जाएं पहले अगनी को परणाम करें भूमी पर जल डालें और फिर अगनी में गेहुं की बालियां गोबर के उपले और काले तिल के डाने डालें जो आप गोबर के उपले डालेंगे न साथ गोबर के कंडे होंगे इसके माला बना कर ही डाला जाता है इससे ज़्यादा मत लीचेगा अगनी की प्रिक्मा कम से कम तीन बार कीजिएगा और फिर अगनी को परणाम करके अपनी मनोकाम ना कहे और होलिका की अगनी की राक से स्वैम का और अपने घर के लोगों का तिलक चरूर करें होलिका की अगनी में क्या पित करेंगे कि सब कुछ बेहतर हो जाएं, खुसियां प्राप्त हो सिम्पल तरीके से जानते हैं अच्छे स्वास्त के लिए काला तिल डाले बीमारियों से मुक्ति पाने के लिए हरी इनाइची और कपूर डाले धन लाप के लिए चंदन की लकरी डाले और रोजगार की परापती के लिए पीली सरसों डाले बिवाह सिग्र होने के लिए बैवाही जीवन की परिसानियों से मुक्ती पाने के लिए हवन सामगरी डाले और नकातमक उड़जा से मुक्ती पाने के लिए काली सरसों जिसको हम राई कहते हैं उसको डाल सकते हैं आपको इसके बेनिफिट मिलेंगे जब हुली का दहन सान्थ हो जाए तब वहां पर से थोरा सा राख ले आईए चुक्के से लाना है और राख लाने से लाके अपने घर में छोटे छोटे परियोग कर सकते हैं याद रखे इस दिन सफेज चीजें दूद दही चाव अलादी का सेवन भूल कर भी ना करें काले चने का सेवन जरूर करें और जरूरत मन बैक्ती को काला चना का दान भी कर सकते हैं आपके संकट दूर होंगे उननती के माग फलेंगे तो छोटे छोटे परियोग है और इस दिन पुआ माल पुआ आप जरूर खाईए क्योंकि मालपुआ खाने से जीवन के हर परिशानी दूर हो जाती है हम आपसे बिदा लेते हैं जो कि स्वास्त की परिशानी की बज़ा से थोड़े से हम आपसे दूरियां बनाए हुए है आप सभी कोई वर फिर से धेर सारी सुबकामना है इस होली की ये होली आपके जीवन के तमाम तकलीफों को दूर करे ये होली का देहन में अपने बुराईयों को अपने परिसानियों को जला दे और एक अच्छी लाइब जीए वैसे तो आठ पूरियों की अठावरी भी चढ़ाई जाती है और सरसों के तेल का दीपक जलाया जाता है लाल पीला चंदन चढ़ाने का रेवडी का भोग लगाने का भी विधान है अगर आप आठे का उप्टन लगा कर उस आठे को हुली का देहन में डाल दे तो स्वास्त समस्या मानसिक समस्या दूर होती है और अगर नारियल सुपाडी चढ़ाएं तो सबसे अच्छा होता है बच्चों के सर पर संकट नहीं आता है रोग नास पिमारियों कर नास के लिए खास परियोग जरूर करें महा मिरतुन जे मंदर का जब कर सकते हैं धन की प्राप्ति के लिए ओम नमो धन्दा इस्वा हर मंतर का जब कर सकते हैं होली के दिन कील का महा टोटका किया जाता है माना जाता है कि यह कील का टोटका करने से हर मनों कामना पूर्ण होती है चाहे आपका कोट कचरी में मुकदमा हो संतान प्राप्ति सत्रू नास जो मन में चाहेंगे वही पुरा होगा ऐसा नहीं कि सुब मंगल कारी के लिए नहीं हर चीची लिए आप कर सकते हैं क्या करेंगे देखिए दो कील लेना है आपको सुबह सुबह होलिका दिन वाले दिन करेंडाओ इस देन किल को लेकर हनुआन जी के मंदिर में मैं जयें अब हनुआ को दूप दीव को चरन में चड़ा दें इसके बाद उन अप मासें फड़ी पढ़ने लिएगा लिए पुर विश्वास पढ़र को आपके बोलीए आपकी क्या अच्छा है बोलिए उनसे मन में नहीं बोलना है बोल बोल कर बोलिए बोलने से ही मनुकामना पुर्ण होती है अब इन कीलों को हाथ में ले लिजे दाइने हाथ से उठाकर फिर अपनी विस बोलिए मनुकामना बोलिए और हर्मान जी से जो भी बोलना है कहकर इसक मत बदल जाएगी सक्तुरों का नास हो का कोई आपका कुछ बाल भी बढ़ेंगा